दोस्तों टीवी इंडस्ट्री में जब भी खुबसूरत अदाकाराओं की बात की जाते हैं तो उनमें सबसे पहला नाम रश्मी देसाई, शेफाली जरीवाला, आर्ति सिंग और दृष्टिधामी का नाम आता है जहां इन चारवी अभिनीत्रियों ने अपने अलग-अलग प बेंतिहा महब्बत कि अखरती थी जी हां और हैरत की बाद तो यह रही दोस्तों कि जिसमेंत्ति चार्व अभिनीत्रियां बेंतिहां महब्बत कर वैठी थी वह अभिनीत्र souvent को यह अभिनिता के बारे में जानकारी देने वाले हैं तो पिछली देना करते हुए वीडियो कुछ स्चुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं उसी अभिनिता के बारे में दरसल आपको बता दे कि TV की खुबसूरत अभिनित्री आर्ति सिंग रश्मी देशाई शेफाली जरीवाला और दुरुशिधामी जिसे एक अभिनिता शेफ बेंतहा महबत करती थी प्यार करती थी और जुसके हाथों इन चारों ने अपने अपने दिल तुड़वाए हैं वो कोई और नहीं बलकि टीवी की बहन और गोविंदा की भाजी आर्ति सिंग का नाम सबसे पहले शुमार है जो कि एक समय पर सिधात शुकला से बेंतहा महबत किया करती थी जिहां इस बारे में एक खुद ही बिग बॉस सीजन 13 के कंटेस्टिंट शेवाली बग्गा ने बताया था कि साथ ही आर्ति सिंग की भाबी कश्मीरा शा ने भी इस बात का खुलासा किया कि आर्ति सिंग के दिल में सिधात शुकला के लिए फीलिंग्स थी लेकिन शायद इस सिधात की तरफ से महजिक अट्राक्शन था इसलिए तो उन्हों ने इनके साथ वादे और सारी कस्में तोड़ कर इनका दिल भी उन्हों को एक साथ एक दूसरे के साथ स्पॉट किया जाने लगा लेकिन जैसे ही इस शू में जैसमेन भसे की एंट्री हुई तो सिधात शुकला उनसे फलर्ट करने लगी जिसके चलते रश्मी देसाई को इतना ज्यादा गुस्सा आया कि रोजा ना सिधात शुकला से जरीवाला इस लिस्ट में एक नाम काटा लगा फेम अक्ट्रेस शेफाली जरीवाला का भी शामिल है जिन्होंने खुद ही बिग बॉस के सीजन 13 के दौरान कबूला था कि एक समय सिधात शुकला के साथ रिलेशन्शिप में रह चुकी हैं जिनके इस सखुलासे ने लोगो को काफी हैरान करके रख दिया था लेकिन उसके बाद इन्होंने बताया कि इन्होंने इनको चीट कर उन्हें धोका दिया वह बड़े ही दिल फेक किस्म के शक्स हैं जो आज किसी के साथ और कल किसी और किसा और उन्होंने यहीं सेम चीज इनके साथ करके इन्हें धोका दिय और इनका दिल तोड़ दिया नमब चार दुरुष्टी धामी इस लिस्ट की आखरी कड़ी में अब बात कर ली च्वाई अभी दुरुष्टी धामी के बारे में जिहां दोस्तों बताया जाता है कि जलक दिखलाजा शो में एक साथ इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया था जहां दोनों एक दूसरे के प्यार में गिरफतार भी हुए थे जिसके चलते इन दोनों के लवफएर्स के खबरे खोब जादा मीडिया में च्छाई जाने लगी जिसके बाद इनकी फीलिंग्स की कद्र ना करते हुए सिधात शुकला ने अपना नाम खराब होने की वजह स इन्हें छोड़कर इनका दिल तोड़ दिया जिसके बाद आके चलकर दृष्टी धामी ने नीरज खिम का से शादिर चाई तो दोस्तों आपको सिधात शुकला के साथ इनमें से किस अभी नित्री की जोड़ी सबसे बेस्ट लगती थी आप हमें अपने राय कमेंट सेक्श